नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel vastu Gyan में आपका स्वागत है। हमारी दिनचर्या नींद से उठते ही प्रारंभ होती है। सुबह अच्छी हो तो पूरा दिन अच्छा गुजरता है। सुबह सवेरे अगर हम कुछ खास काम करें और कुछ बातों का ध्यान रखें तो न केवल हमारा दिन अच्छा गुजरेगा बल्कि घर में भी सुख शांति भी आएगी और कभी भी पैसों की तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। आइए जानते हैं इन खास उपायों के बारे में। सुबह सबसे पहले उठते ही अपनी हथेलियों को देखना चाहिए। कहते हैं कि इससे सभी देवी देवताओं की कृपा मिलती है और जीवन में सुख शांति आती है। हथेली के सबसे आगे के भाग में लक्ष्मी जी, बीच के भाग में सरस्वती जी और मूल भाग में ब्रह्मा जी निवास करते हैं। इन प्रमुख देवी देवताओं के अलावा ऐसी मान्यता भी प्रसिद्ध है कि हमारे दोनों हाथों में कुछ तीर्थ भी होते हैं। चारों उंगलियों के सबसे आगे के भाग में वह तीर्थ है। इसके बाद तर्जनी मूल भाग में पृत तीर्थ समाया है, कनिष्ठा के मूल भाग में प्रजापति तीर्थ है और अंगूठे के मूल भाग में ब्रह्मा तीर्थ का वास माना जाता है। इसी तरह दाहिने हाथ की बीच में अग्नि तीर्थ समाया है और बाएं हाथ के बीच में सोम तीर्थ का वास है। इसके अलावा उंगलियों के सभी पोरों और संधियों में ऋषि तीर्थ भी है। हिंदू धर्म में हमेशा से ही तीर्थों के दर्शन शुभ माना गया है, इसलिए सुबह सुबह यदि इन सभी के ही एक क्षण में दर्शन कर लिए जाएं तो यह कल्याणकारी माना जाता है। तथा रोज सुबह व्यक्ति बिस्तर झाड़ने से पहले यदि अपना हाथ देखे तो उसे हर कार्य में सफलता मिलती है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।